हे गाइस नमस्ते, welcome to my channel Sonu crypto. और ice network के अंदर गाइस ऑलरेडी बहुत सारी इश्यू चल रही है, बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही है। उसके ऊपर ice network वालों ने एक न्यू टोकन लॉन्च कर दिया है जो है गाइस एक मीम टोकन। तो इसके बारे में पूरी वीडियो में जानेंगे कि ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं या फिर इसको आपको बाय करना पड़ेगा। और सेकंड थिंग गाइस, पहले है कि ice network वाले okx exchange में ये करो ऐसा करके okx exchange को प्रमोट कर रहे थे। अभी हाल ही फिलहाल में ये गेट डॉट आई ओ एक्सचेंज को प्रमोट कर रहे हैं। ऐसा क्यों, ये आपको आगे वीडियो में पता चल जाएगा। और मेन इंपॉर्टेंट गाइस, बहुत यूज़र ये पूछ रहे हैं कि भाई आपके ऐप के अंदर बहुत सारे एरर आ रहे हैं या फिर विड्रॉल अभी तक नहीं मिला है, विड्रॉल्स के बहुत सारे प्रॉब्लम है, इश्यू आ रही है, तो उसको सॉल्व करो, आप न्यू टोकन क्यों लॉन्च कर रहे हो। तो यहाँ पे ये क्या बता रहे हैं कि हमारे साइड से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सब जो भी प्रॉब्लम है okx साइड से। अभी मेन बात ये आती है कि ये लॉयर तक की बात इतनी बढ़ गई है okx exchange के साथ, तो अभी क्या होगा हमारे विड्रॉल के बारे में, तो बहुत लोगों के बहुत सारे डाउट्स है, तो वो सब डाउट्स इसमें हम डिस्कशन करने वाले हैं। और mainly guys Athene network mining के अंदर गाइस ऑफिशियल ATH token की ट्रेडिंग स्टार्ट हो चुकी है, वो भी इनके ग्रुप्स के अंदर जो ओवरऑल टेन कंट्रीज़ के ग्रुप्स हैं। तो अभी इसमें हमको ट्रेड करना चाहिए नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको मैं खुद दिखा दूंगा कि ग्रुप में क्या चल रहा है, ठीक है। और गाइस इनकी है कि डिपॉजिट एंड विड्रॉल थी फंक्शन जो एथने गेमिंग के अंदर किसके ATH की, वो गाइस बीच में स्टॉप की थी, अभी है कि उन्होंने रीओपन कर दिए, तो उसके बारे में भी आगे बताऊंगा वीडियो के अंदर। तो पूरी डिटेल इस वीडियो के अंदर रहेगी। वीडियो थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है तो इसलिए वीडियो पूरी देखें, और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक करते जाना। तो गाइस सबसे पहले जान लेते हैं athene network के अंदर क्या क्या अपडेट्स हैं। छोटी सी अपडेट है दो से तीन, वो आपको फटाफट बता रहा हूँ, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस इनकी जो KYC थी उसमें है कि बहुत लोग ये बोल रहे हैं कि फ्री ऑफ KYC अभी नहीं हो रही है, तो गाइस पाँच से छः दिन के लिए होल्ड पे रखी गई है फ्री वाली KYC, तो आप वेट करो पाँच से छः दिन, अगर न्यू यूज़र हो तो फिर ट्राई करना, ठीक है। अभी नेक्स्ट है गाइस इनका ऑफिशियल जो ATH trading के ग्रुप्स थे वो इन्होंने लॉन्च कर दिया और टेन कंट्रीज पे लॉन्च हुआ है। बट इसमें हमको जाके ट्रेडिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इसके ग्रुप के अंदर लेके जाके आपको वो दिखाने वाला हूँ। और सेकेंड चीज़ है कि इनके जो गेमिंग था, जो आप सबको पता है कौन से गेमिंग है करके, उस गेम के अंदर गाइस ATH token को विड्रॉल और डिपॉजिट का फंक्शन स्टॉप किया था बीच में, अभी है कि रीओपन कर दिया है। और आप <clears throat> इसके अंदर गेम चाहे तो ट्राई करना तो कर सकते हो, बट मैं तो रिकमेंडेशन नहीं करता क्योंकि सबको पता है कि वो गेम कौन से है। तो यहाँ पे गाइस ऑफिशियल अनाउंसमेंट हुई थी कि ट्रेडिंग ग्रुप्स लॉन्च किए जाएंगे और इन्होंने लॉन्च भी कर चुके हैं। और यहाँ पे टोटल टेन कंट्रीज है, जिसमें देखो Nigeria, Pakistan, United States, Germany, China, Vietnam, India, Bangladesh, France, Indonesia, इतनी कंट्रीज है, ठीक है। तो आप जो भी कंट्रीज से हो वो सिंपल आपको इधर क्लिक कर देना है। इसकी चाहे तो मैं पोस्ट की आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम के अंदर, ठीक है। तो आपको जो चाहिए वो इधर से आप सिलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे देखो athene network का ऑफिशियल Telegram channel है थ्री हंड्रेड के सब्सक्राइबर का। तो इंडिया है, इंडिया के ऊपर सिंपल टैप कर दो।
टैप करने के बाद यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको क्या रहेगा कि एक दूसरे से चैट करके आपको भरोसा है तभी जाके आपको ट्रेड करनी है, ठीक है। बट यहाँ पे जितना मैंने के गाइस पढ़ा है तो उसमें क्या हुआ है कि बहुत यूज़र है कि ए टी एस सेंड कर रहे हैं बट उनको पैसे नहीं मिल रहे हैं, ठीक है। मतलब ओवरऑल स्कैम होते जा रहा है, कोई विड्रॉल दे ही नहीं रहा है, कोई पैसे नहीं दे रहा है, कोई टोकन नहीं दे रहा है, ऐसा बहुत कुछ हो रहा है। तो वो आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपको करना है या नहीं करना, ठीक है। मेरी बात करें तो जब तक मैं लिस्टिंग नहीं होगी तब तक मैं नहीं करने वाला, और लिस्टिंग इसकी जल्द से जल्द होने वाली है, लास्ट वीडियो में मैंने कवर भी किया है, ठीक है। तो अभी सेकंड बात कर लेते हैं ice network के ऊपर। गाइस ice network ने यहाँ पे बोला बिग रिवील करके, और यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, इंट्रोड्यूस किया है स्नोमैन मीम कॉइन स्नो करके। तो आप बोलोगे भाई इसका फ़ायदा क्या हुआ है मीम कॉइन ये करके, तो कोई भी प्रोजेक्ट रहता है तो उनका एक मीम टोकन भी इंट्रोड्यूस करता है, क्योंकि यूज़र बहुत बाई करते हैं। बाई करने के टाइम पे अभी तक ice network का खुद का ब्लॉकचेन आया नहीं है। जब इनका ब्लॉकचेन आएगा तब ये है कि मीम टोकन बाय करेंगे कोई भी, तो उसमें जो भी गैस फीस लगेगी ना वो शायद आइस टोकन के अंदर लगने वाली है, ठीक है। तो वो इनको बेनिफिट होता है, ठीक है, कि इनका यूज़ केस हो रहा है। तो ऐसे और भी मीम कॉइन ये ला सकते हैं, बट सोचने वाली ये बात है कि आइस कॉइन ही हाल ही फिलहाल में मीम कॉइन जैसा ही रिएक्ट कर रहा है, कि उसकी प्राइस आप देखोगे और इसकी क्वांटिटी देखोगे तो उस हिसाब से तो आइस कॉइन ही एक मीम कॉइन है हाल ही फिलहाल में तो। और इन्होंने क्यों इंट्रोड्यूस किया ये तो अभी सोचने वाली इनको ही रहेगी। पहली बात तो इन्होंने आइस टोकन का विड्रॉल का अभी तक बहुत सारे इश्यूज सॉल्व भी नहीं किए, ठीक है। तो खैर ये सब अलग बात है। तो अभी मेनली जान लेते हैं यहाँ पे आपको बाई करना है तो कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने टोटल सप्लाई दी है गाइस, बहुत सारी सप्लाई है, ये आप गिनते गिनते आप भी थक जाओगे इतनी, मतलब मीम टोकन है, बहुत ज़्यादा सप्लाई है। लिक्विडिटी प्रोवाइड की है, जस्ट एक इथेरियम की प्रोवाइड की है। तो पूरा डिपेंड किया है इन्होंने यूज़र्स के ऊपर, यूज़र बाय सेल करेंगे तभी जाके होगा करके, ठीक है। अभी यहाँ पे ये कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस है, तो किसी को अगर बाय करना है तो कैसे कर सकते हैं वो आपको बता रहा हूँ। कॉपी करना है सिंपल, और सिंपल सा आ जाना है यूनिस्वैप के अंदर, ठीक है। यूनिस्वैप के अंदर आने के बाद यहाँ पे जो सिलेक्ट टोकन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है, और जो एड्रेस कॉपी किया रहता है वो यहाँ पे पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे देखो थोड़ा टाइम वेट करते ही स्नोमैन करके आ गया है। आने के बाद I understood पे क्लिक कर देना है, और यहाँ पे आप कोई भी ऊपर मतलब आपको यूएसडीटी है तो यूएसडीटी सिलेक्ट कर सकते हो। और ये किस में हो रहा है, इथेरियम नेटवर्क के अंदर, इतना बात ध्यान रख लो, ठीक है। तो इथेरियम नेटवर्क के अंदर फीस अच्छी खासी होती है, आप भले एक डॉलर का बाय करो तो भी छः सात डॉलर की आपको फीस देनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक डॉलर का आपको कितना मीम कॉइन मिल रहा है वो आपको यहाँ पे शो होगा, इतना ज़्यादा क्वांटिटी में मिल रहा है। तो लोग क्या सोचते हैं भाई इतना ज़्यादा मिल रहा है कुछ प्रॉफिट होगा, देखो होने के लिए हो सकता है, बट यहाँ पे आप फीस देखते जाओ, इधर चार डॉलर की दिखा रही है अभी, शायद पाँच छः डॉलर तक तो लग जाती है, ठीक है फीस। तो आप भले दस डॉलर का लो या फिर एक डॉलर का बाय करो, आपको फ़ीस उतनी ज़्यादा लगती जाएगी, ठीक है। तो इतना ध्यान रखो इसमें, क्योंकि इथेरियम नेटवर्क के अंदर फ़ीस ज़्यादा रहती है। तो इन्होंने ये इंट्रोड्यूस किया है, तो आप चाहे तो यहाँ से बाय करना है तो कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो हो गई गाइस मीम कॉइन की बात। अभी मेन इंपॉर्टेंट बात पे आ जाते हैं। यहाँ पे एक यूज़र ने ये क्वेश्चन किया था कि इधर ice network के अंदर ही बहुत सारी प्रॉब्लम है, किसी को विड्रॉल नहीं मिला है, किसी का बहुत सारा ऐप के अंदर इश्यू आ रहा है, तो वो तो आप सॉल्व नहीं कर रहे हैं। और आपने न्यू टोकन इंट्रोड्यूस क्यों किया है, वो भी एक मीम टोकन, क्योंकि खुद की भी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है इनकी। तो यहाँ पे इन्होंने क्या आंसर दिया है वो देखो। पहली बात यहाँ पे इन्होंने ये आंसर दिया है कि हमारे साइड से कोई भी इश्यू नहीं है कि अरे भाई ऐप के अंदर OKX का क्या लेना देना है, सीधी सी बात है ना, उसमें भी तो बहुत दिक्कतें आ रही है। तो ये क्या बोल रहे हैं, हमारे साइड से कोई इश्यू नहीं है, जितने भी प्रॉब्लम है वो OKX exchange की साइड है और हम उनसे बात भी करने का ट्राई कर रहे हैं, वो बात भी नहीं कर रहे हैं। इसलिए हमने क्या किया है कि जो भी प्रॉब्लम है वो सीधा लॉयर को बता दिए, शायद लॉयर इनके ऊपर केस वगैरह फाइल करने वाला है। तो अभी OKX exchange के साथ इनकी बात इतनी बढ़ गई है कि अभी बोलते ना कोर्ट केस तक चलने वाला है, ठीक है। तो अभी जिन्होंने OKX exchange का विड्रॉल एड्रेस दिया था उनका तो क्या ही होगा। आप अगर चेंज कर सकते हो डेफिनेटली चेंज कर लो, क्योंकि यहाँ पे देखो मैंने भी पूछा था, बहुत पूछा था कि चेंज करना है कि नहीं वगैरह, और आइस इसमें ऐप के अंदर भी इश्यू आ रहे हैं, तो इसके बारे में इनके साइड से कोई भी आंसर नहीं आ रहा है परफेक्टली। यहाँ पे मैंने इनको टेक्स्ट भी किया था इसके बारे में। तो यहाँ पे गाइस मैंने इनसे पूछा भी था विड्रॉल एड्रेस चेंज करना है, OKX के मेटामास्क का डालना है, क्योंकि कुछ यूज़र ने खुद की होशियारी से डायरेक्ट OKX exchange का एड्रेस डाल दिया, क्योंकि उनकी भी गलती नहीं है, क्योंकि बार बार ice network वाले खुद बोल रहे थे कि OKX का डालो, OKX का डालो, तो बेचारे क्या करेंगे, डाल दिया। सोचा कि भाई प्रोजेक्ट ही सही बोल रहा है, तो भाई हमने तो पहले ही बोला था मेटामास्क का डालो, अभी गलती आप प्रोजेक्ट के साइड से हो रही है, तो अभी क्या करें, ठीक है। तो मैंने आपको रीज़न भी तब बताया था क्यों मेटामास्क का डालना ज़रूरी है करके, हम कहीं पे भी विड्रॉल ले सकते हैं, वही एक फ़ायदा रहता है, अपने अंदर कंट्रोल रहता है, डिसेंट्रलाइज वॉलेट है इसलिए, ठीक है। तो गाइस यही थी इंपॉर्टेंट अपडेट जो आपके साथ शेयर करनी थी। अभी इसका क्या होगा वो तो आगे आने वाला टाइम बताएगा कि इनका इश्यू कितना बड़ा हो सकता है। तो अभी एक और दिक्कत ये आ रही है कि एक बार हमने कि ये वाली वेरिफिकेशन की है, आपको अभी दिखा रहा हूँ, ये हम इधर टैप करते हैं ना जब माइनिंग के लिए इधर ही, तो ये वाली वेरिफिकेशन ऑलरेडी हमने एक बार की है, सबको पता रहेगा, ठीक है, मैंने लास्ट वीडियो में दी थी। अभी फिर से वेरिफिकेशन आई है और वेरिफिकेशन आने के बाद भी क्या दिक्कत है वो भी आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे हम सब कुछ सही करते हैं बट फिर भी ये सेकंड टाइम वाला वेरिफिकेशन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसका भी क्या दिक्कत है पता नहीं है, अभी मैं लाइव आपको फिर से नहीं दिखा सकता, एक बार आपको दिखा चुका था, दो बार कर चुका, दो बार भी एरर आ रहा है, तो मैं थोड़ा वेट कर रहा हूँ, कुछ भी उनके साइड से अपडेट आए तो मैंने उनसे क्वेश्चन किया है, ठीक है। तो बस गाइस यही थी इंपॉर्टेंट अपडेट जो आपके साथ शेयर करनी थी। और जिन्होंने मेटामास्क का एड्रेस दिया था हमारी वीडियो देख के हमने बार बार बताया था तो उनके लिए अच्छा है, जिन्होंने खुद के मन से भाई इनके साइड से मान के चल के दिया था तो भाई अब इनके साइड से तो अपडेट नहीं आई है, बट ट्राई करो, हो सका तो एड्रेस चेंज कर देना, ठीक है। But MetaMask, Trust Wallet, OKX web three wallet के जिन्होंने एड्रेस दिया था उनका वही रखना है, कोई चेंजेस नहीं करना है, पूरा आपके हाथ में रहेगा कंट्रोल पूरा आपके टोकन के, ठीक है।